ओके, तो आज की इस वीडियो में हम ये जानने वाले हैं किस तरीके से हमें अपने फ़ोन कॉल हिस्ट्री को देखना है या फिर डाउनलोड करना है। ये काफ़ी ज़्यादा इजी रहने वाला है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो कॉल हिस्ट्री डाउनलोड करने के लिए मेजर जितने भी टेलीकॉम कंपनियां हैं सभी का मेथड बिल्कुल सेम होने वाला है, लेकिन मैं यहाँ पे बात करने वाला हूँ एयरटेल और जियो के बारे में। तो सबसे पहले हम ये जानते हैं कि जियो का किस तरीके से कॉल हिस्ट्री को देखना है या फिर डाउनलोड करना है। उसके लिए आपको माई जियो एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, उधर आपको लॉगिन हो जाना है और यहाँ पे आपको उस सेक्शन में जाना है जहाँ पे आपको लिखा मिलेगा मोबाइल। मोबाइल पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको आना है रिचार्ज एंड पेमेंट वाले सेक्शन में। अब यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा माई स्टेटमेंट, उधर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पे आपके सामने काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। यहाँ पे आप 7 दिन का, 15 दिन का, 30 दिन का देख सकते हैं। उसके अलावा अगर आपको 1 महीने, 2 महीने, 3 महीने का देखना है तो नीचे आपको कस्टम डेट वाला ऑप्शन दिख रहा है, वहाँ पे आप खुद सेलेक्ट कर सकते हैं। अब जैसे मेरे केस में मेरे को 1 महीने का डेटा निकालना है तो यहाँ पे मैंने 30 डेज़ पे क्लिक करा। नीचे 3 ऑप्शन देखने को मिलेंगे। एक मिलेगा अगर आप मेल आईडी पे भेजना चाहते हैं उसके लिए, सेकंड है आप अपने फ़ोन में डाउनलोड करना चाहते हैं उसके लिए, और थर्ड है आप यहाँ पे एप्लीकेशन में ही खुद ही यहाँ पे देखना चाहते हैं। तो जैसे मैंने करा व्यू स्टेटमेंट पे, ठीक है, थर्ड ऑप्शन सेलेक्ट करा और करने के बाद आपके सामने फिर से काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे। ऊपर वाली लाइन में, ऊपर वाली रो में आपको एक मिलेगा यूजेस चार्ज, उस पर आपको क्लिक करना है। नीचे आपको फिर दोबारा से क्लिक here पर क्लिक करना है और आपके सामने आपका सारा का सारा स्टेटस जो है देखने को मिल जाएगा। यानी जितने जितने आपने जिस जिस नंबर पर किस टाइम कॉल करा, किस डेट को कॉल करा, कितने मिनट बात हुई, सारा का सारा स्टेटमेंट आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो ये तो रही जियो का मेथड, काफ़ी ज़्यादा आसान है। अब रही बात एयरटेल की, तो एयरटेल के अंदर भी बिल्कुल सेम मेथड रहने वाला। वहाँ पर मैं आपको एक नॉर्मल सा चीज़ करके दिखाने वाला हूँ। आपको एयरटेल के अंदर किसी एप्लीकेशन में जाने की ज़रूरत नहीं है, आपको अपने इनबॉक्स में चले जाना जहाँ पे आप मैसेज को टेक्स्ट मैसेज भेजते हो। यहाँ पे आने के बाद आपको एक छोटा सा जो है आपको एक इस टैग को आपको यहाँ पे टाइप करना है EPR, ठीक है, EPR ई बिल ये लिखना है। उसके बाद आपको लिखना है महीना, महीने के शुरू के 3 वर्ड, यानी कि जैसे जनवरी हो गया, फरवरी हो गया, मार्च हो गया। अगर आप फरवरी का निकालना चाहते हो तो FEB, जनवरी का निकालना चाहते हैं तो JAN, ठीक है। और उसके बाद स्पेस देना और एक ईमेल आईडी वहाँ पे लिख देनी है। आप ईमेल आईडी अपनी भी डाल सकते हैं, आपकी नहीं हो तो किसी और की भी डाल सकते हैं, कोई भी चलेगा, ठीक है। ये लिखने के बाद आपको 121 पर इसको आपको टेक्स्ट मैसेज को सेंड कर देना है। जैसे ही आप सेंड करेंगे आपके सामने एक रिप्लाई मैसेज आएगा जहाँ पे आपको एक पासवर्ड दिया जाएगा। उस पासवर्ड को कहाँ फिलअप करना है, ऑफकोर्स आपको अपनी ईमेल आईडी को ओपन करना है और वो ओपन करने के बाद वहाँ पे आपको एक ई स्टेटमेंट देखने को मिलेगा, उसको आपको ओपन करना है, PDF file होगी, वहाँ पे आपको पासवर्ड डालना है और आपका स्टेटमेंट आपके सामने। तो आप इस तरीके से किसी भी कंपनी का आसानी से कॉल हिस्ट्री को निकाल सकते हैं, देख सकते हैं, चाहे वो 15 दिन का हो, 20 दिन का हो, 1 महीने का, 2 महीने का हो, काफ़ी ज़्यादा ईजी है। इसके अलावा आप किसी भी और अदर सिम यूज़ करते हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, कोशिश करूँगा उसके ऊपर मैं वीडियो बनाने के लिए। बाकी वीडियो कैसे लगी, वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।